गद दिनों एक यूट्यूब चेनल पर बेकरीयों के संचालन को लेकर समाचार परसारित किया गया था जिसमें गंदगी के बीच बेकरी आइटम बनाए जाने का वीडियो परसारित किया गया था इस परसारण पर खरगोन बेकरी एससेशन के जुड़े लोगों ने आपत्ति जयताते हुए समाचार को भ्रामक और असत्य बताते हुए न्यू चेनल पर कारिवाही की मांग की है बेकरी संचलक कोतवाली पहुचे और कोतवाली में चेनल समवाद दाता सही चेनल प्रबंदन के खिलाब कानूनी कारिवाही की मांग की अमजद खान ने बताए कि उक्तव वीडियो में सत्यता नहीं है यह वीडियो खरगोन का ना होकर किसी अन्य जगह का है इस वीडियो की पूस्टी नहीं होने के बावजूद इसे खरगोन से जोड़कर यहां के व्यापार को नुकसान पहुचाया जा रहा है हमारी मांगे कि ब्रामक एवं असत्य समाचार प्रसारित करने वालों के खिलाब कड़ी से कड़ी कारीव ही की जाए खरगोन से जैनत गुपता की रिपोर्ट इनका होपे के वीडियोत बाहर का थै और खरगोन का बचाया बताया यहां इसी बात की अम जाच कर रहा है इसको जाच करेंगे और जाच करने पर अगर मांनू वीडियो कहीं और इसको प्रसारित किया जा तो संबंदित के खिलाब जो भी वेधानिक कारवाई बनती हो करें यह जब आपकर दिन है सोचल मेडिया के ओपर एक वीडियो देखरी का वीडियो वायरिल वा है और यह चेनल वाले खरबोन के वो यह बता रहा है कि हम जहें कि परसासन से यह मांग करते हैं इसकी जहें के ज आपको आवेधन देना हैं आपने एफायर के लिए आपने एफायर के लिए जो है के मांगरी की जिन लोगों ने फेस्बूप और टीवी के ओपर जो चलाया है उनके ओपर एफायर की जा या फिर वो लोग साबित करें वो वीडियो कहां से वो लाये हैं और वो खरबो बता मुझे शालाते हैं को इंधयों को इस्टिंग आपरेशन का बोल रहा है का वो इस्टिंग आपरेशन नहीं और खरबो ने इस तरीके करना तो जो बंता है ब्रूप अगर इनों फिराशन को यह पर से घृटा जो है किसे इनको पर सक्तकर वही और दर्ज को खरगोन के अंदर आज करीब करीब पचास से ज्यादा बेकरिया हैं और दस हजार से ज्यादा लोग इससे जुड़ेवे हैं यह अगर बेकरिय धंदे को कुछ नुकसान होता है तो यह लोग जिन्होंने फेस्बुक पे और निवीश को पर वीडियो चलाया यह लोग उनकी ख सब्सक्राइब करें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना मुलें